नमस्कार दोस्तों डिफेंशो में आपका स्वागत है तो दोस्तों चीन अपना खौफ बरकरार रखने के लिए ताइवान के शेत्र में लगातार घुस्पैट करता रह रहा है और अब उसने क्या कर दिया है यह मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा तो वीडियो में अंत रक्षा करेगा चीन पहले से यह कहता रहा है कि अमेरिका ताइवान के मामलों पर बोलना बंद कर दे क्योंकि वो उसका हिस्सा है और वो जब चाहे तब ताइवान को अपने में मिला लेगा लेकिन दोस्तों चीन लगाता ताइवान के डिफेंस शेत्र में घुसकर उसे ड किन में डिफेंस कमांड ने कहा है कि किन में के पास एक अग्याद सर्विलेंस द्रोन को मार गिराया गया है और यह पहली बार है जब कि ताइवान की गोलाबारी में एक संदिक्द द्रोन धरासाई हुआ है और दोस्तों मैं आपको बता दू कि यह पहली बार नहीं है कि ज पुलकर समर्थन कर रहा है जिससे ताइवान का आत्म विश्वास चरम पर है और अब ताइवान की रक्षा मंत्राले ने प्रतीबंति जल के उपपर उड़ रहे एक सर्विलेंस द्रोन को मार गिराने की पुष्टी की है जिया दोस्तों इसी बात को लेकर चीन के पत्रकार दिखा था कि ताइवान के सैनी को गोचेतावनी बेनलेंड के द्रोन को कभी भी नीचे ना गिराए संभवता वे नागरिकों से संबंदित हो सकते हैं लेकिन अगर उन्हें नीचे गिराए गया तो पीले ताइवान पर एक्शन लेने पर मजबूर हो जाएगा और दोस्तो मैं आपको बता दू कि पिछले चार दिनों में चीन के चार सर्विलेंस द्रोन ताइवान के हवाई शेत्र में घुसपैट करते हुए पकड़े गए हैं और इन पर किनमें डिफेंस कमांड ने चार बार गोलावारी की है तो दोस्तों चीन की इस ग्रे जोन रणीती को ताइवान के राश्पती तसाई इंग वेन ने सेना से सयम रखने के लिए कहा है लेकिन उनका कहना है कि इसका ये मतलब बिलकुल भी नहीं है कि ताइवान की सेना जवाब नहीं दे सकती वैसे दोस्तों आपको क्या लगता है ताइवान के इस चीनी द्रोन को मार गिराने क बाद क्या अब चाइना भी कोई बड़ा एक्शन लेगा कमेंट बॉक्स में जोड़ी बताएं फिलाल के लिए इस वीडियो में बस इतना ही जैहें वंदे मात्रम